फिर से स्वागत है हम बात कर रहे हैं वादे कितने पूरे कितने अधूरे सिहोर जीले के चार विधान सभा पे अब हम चर्चा करने जा रहे हैं हमारे साथ हमारी स्टूडियो में हमारे राध्यूतिक संपादक अतुल जी जुड़े हुए है साथ ही हमारे सिहोर के समवादात अमीश शर्मा भी जुड़े हो इससे पहले मैं कुछ जानकारी भी मैं अपने दर्शकों को देना चाहूंगा और स्क्रिन पर भी मैं अपने सहीयोगे से कहूंगा वो जरूर चलाएं सिहोर की अगर हम बात करें सिहोर जीले में चार विधान सभा सीटे हैं हौट सिट माना जाता है शिवराज वहां से लगातार चुनाव लड़ते हैं और वरतमान में मद्यप्रदेश के मुख्यमंद्री भी हैं और सिहोर विधान सभा सीट में बुद्री से शिवराज जी चु महां से भाजपा के सुदेश राय, कांग्रेस से सशांक सकसेना, आश्टा सीट की बात करें, भाजपा से रगुनात मालविय, कांग्रेस से कमल चौधरी, इच्छावर सीट से भाजपा के करन सिंग वर्मा, कांग्रेस से शलेंदर पटेल और बुद्री सीट से अगर भाजप का गड़ माना जाता है अतुल जी कैसा यह अगर बात करें मुख्य मंतिर तो सवहाइक रूप से वह गड़ हो ही जाता है चुकि कांग्रेस का बहुत ज्यादा वहां पर वर्चस्व नहीं दिखता क्या वहां पर इतने विकास हो चुके हैं कि स्री भाजपा मैं ही हो चुका है बीजेपी में हो चुका है बीजेपी का गड़ हो चुका है जी इसलिए सीहोर सीप जो है सीहोर के चारों सीप बीजेपी का गड़ मानी जाती रही है मैं आपको बताओं कुछ चारों सीपों पर बीजेपी का ही कड़ा है एक सीप पर बीजेपी ने टिकेट बदल दिया थोड़ा सुधार मैं करना चाहूंगा आश्टा सीप में बीजेपी से इंजिनेर बोपाल सींग चुनाव मैदान में है याखिस्तानी विदायक का टिकेट कार दिया है बीजेपी ने शर्शांग सकसेना नए और यहां पर मौका दिया है बुद्री सबसे हॉट सीट मानी जाती है लगातार चार बार से शिवराज सींग चौहान वहां पर विदायक बने उसके बाद सांसत बनते गए और फिर लोटे तो लगातार विदायक बनते चलिए